Welcome back to my channel remedies and review. उम्मीद करूँगी कि आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं फिर से आपके साथ एक प्रोडक्ट पर रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। तो ये मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है, यानी कि मेकअप मेकअप तो हर किसी का फेवरेट होता है, लेकिन मेकअप को कवर करना हर किसी को नहीं पता होता कि मेकअप को कवर किस तरह से करते हैं। तो आज मैं जिस प्रोडक्ट पे रिव्यू शेयर कर रही हूँ, ये मेरा फेवरेट प्रोडक्ट इसलिए है क्योंकि ये मेरे मेकअप को कवर रखता है। तो मैं आपके साथ भी जो है ये सीक्रेट शेयर कर, करना चाह रही थी। तो मैं आपके साथ जिस प्रोडक्ट पे रिव्यू शेयर कर रही हूँ वो है essence का सेटिंग स्प्रे। जी हाँ, ये है essence का सेटिंग स्प्रे या फिक्सिंग स्प्रे जो है आप इसे कह सकते हैं, makeup fixing spray. मेकअप करने के लास्ट में जो है हम इसे यूज़ करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो है ऑलमोस्ट हाफ होने वाली है, यानी कि ये हाफ होने वाली है। मैंने इसको इतना यूज़ करने के बाद जो है मैं आपके साथ अपना Honest review शेयर कर रही हूँ। तो इस सेटिंग स्प्रे को जो है मैंने लिबर्टी से एनो मार्केट से जो है वो ख़रीदा है। आप इस, इसे जो है किसी भी अच्छे कॉस्मेटिक शॉप से, अच्छे कॉस्मेटिक स्टोर से, किसी मॉल वगैरह से जो है परचेज़ कर सकते हैं, या आप इसको उसके अलावा essence के जो है वेबसाइट से ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। आप इसे इंस्टाग्राम पे सर्च कर सकते हैं, मे बी आपको ये वहाँ से भी मिल जाए। तो इसकी और प्राइस जो है ऑलमोस्ट नाइन हंड्रेड रुपीज़ है। तो इसकी जो प्राइस है वो इसकी क्वालिटी के लिहाज से ज़्यादा नहीं है। हम आम सेटिंग स्प्रे लेते हैं तो उनका जो काम है वो उतना ही काम होता है जितनी कि उनकी प्राइस होती है, लेकिन ये सेटिंग स्प्रे वाकई में बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कमाल का है। तो मार्केट में जो है इससे भी महंगे महंगे जो है सेटिंग स्प्रे मौजूद हैं, लेकिन क्वालिटी के लिहाज से और प्राइस के लिहाज से ये सेटिंग स्प्रे बेस्ट है। तो आप इसे जो है एक दफ़ा ज़रूर यूज़ करें हमारी रिकमेंडेशन पर। तो इस बॉटल में जो है मुझे इसका जो नेट वेट है वो अगर आपको मेरा कैमरा दिखाए तो 50 एम एल जो है मुझे इस बॉटल में रिसीव हुआ है और ये पंप बॉटल में मौजूद है मेरे पास। प्लास्टिक की इसकी जो बॉटल है। इसके बाद इसकी एक्सपायरी यहाँ पर मेंशन है ट्वेल्व मंथ्स। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर इसके इंग्रेडिएंट्स वो मेंशन है। तो यहाँ पर जो है इसकी एक एप्लीकेशन दी हुई है। इसको जो है आपने लगाने से पहले जो है शेक करना है अच्छे से। उसके बाद आपने इसको दूर से दूर से जो है अपने मेकअप पे इसका स्प्रे कर देना है और अपनी आंखें और मुंह को आपने उस वक्त बंद कर लेना है ताकि ये आपकी आंखों में ना जाए, आपके गले में ना जाए, आपको किसी भी किस्म की कोई एलर्जी या इन्फेक्शन ना हो इससे। इसलिए आपने अपनी आंखों और मुँह को जो है अच्छे से क्लोज़ कर लेना है। देन आपने इसको दूर से जो है अपने फेस पे जो है जहाँ पर आपने मेकअप किया है उस, उसके ऊपर यूँ करके स्प्रे कर लेना है। तो इसको लगाने का तरीका साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ। इसका जो छोटा सा डेमो है मैं आपको दिखाऊंगी। मैं सिर्फ जो है मैं सिर्फ आपको इसको सिर्फ बेस लगा के जो है अप्लाई करने का तरीका बताऊंगी। इसके बाद जो है आपने स्प्रे करना है। आपने तो फुल मेकअप के बाद ही इसे जो है अपने मेकअप पर अप्लाई करना है। तो मैं आपको जो है वो बताऊँगी। यहाँ पर जो है मैंने बेस लिया है।
माजरत, क्योंकि जो है ये बेस जो है मेरी स्किन के साथ बिल्कुल मैच नहीं है, जल्दी में जो है मुझे वो बेस नहीं मिली, तो मैंने यही ट्राई करके, मैंने सिर्फ ट्राई करके दिखाना तो सोचा कि यही जो है आपको दिखा दिखा दूँ। तो मैंने जो है इसको अपने हैंड पे अप्लाई कर लिया है। Then इसके बाद जो है मैंने स्प्रे करना है। इसको जो है मैंने इतना अच्छे से मर्ज भी नहीं किया। तो आपने जो है इसको लगाने के बाद अपना जो फेस पे सारा मेकअप करना है, ब्लशर लगाना है, हाईलाइटर लगाना है, जो भी मतलब आपने मेकअप करना है, आपने जो सारा का सारा मेकअप अपने फेस पे अप्लाई करने के बाद जो है सेटिंग स्प्रे को अपने मेकअप पर अप्लाई करना है। तो सेटिंग स्प्रे को जो है आपने कुछ इस तरह से शेक करना है। शेक करने के बाद इसमें जो है ये बबल्स आपको दिखाई देंगे, इसमें बबल्स आ जाएंगे। Then आपने जो है इसको दूर से, आपने जो है इसको दूर से अपने मेकअप पे स्प्रे कर लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। स्प्रे करने के बाद आपका जो मेकअप है वो बिल्कुल सेट अपनी जगह पर रहेगा, यानी कि बेस फटेगी नहीं और आपको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है मेरी बेस जो है वो वहीं पर टिकी हुई है। इसका ड्राई होने का वेट करूंगी, then मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि ड्राई होने के बाद ये किस तरह से दिखता है। ड्राई होने के बाद आप देख सकते हैं कि बिल्कुल जो है बेस अपनी जगह पर वो सेट हो गई है। तो ये देखें, ये आप देख सकते हैं, मैं इसे जितना भी छेड़ लूँ ये ख़राब नहीं होगी। अब ये बिल्कुल जो है अपनी जगह पर फिक्स हो गई है, यानी कि हम इसे fixing spray ही इसलिए कहते हैं कि ये अपनी जगह पर फिक्स हो गई है। तो आप इसे देख सकते हैं कि मैंने इसे इतना यूज़ करने के बाद अपना Honest review जो है वो आपके साथ शेयर किया है और मैं आपको जो है ये रिकमेंड करती हूँ कि आप इसे यूज़ करें और इसके रिजल्ट जो हैं वो आप खुद देखेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप मेरे साथ जुड़े रहें। अगर आप चाहते हैं कि हम किसी भी अच्छे प्रोडक्ट पर कोई भी रिव्यू या कोई भी रेमेडी या कोई भी अच्छी सी वीडियो आपके साथ शेयर करें तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियोस, अच्छे से अच्छी रेमेडीज़ ला सकें। तब तक रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल। मिलेंगे एक नई वीडियो में नई मालूमात के साथ। अल्लाह निगहबान।